लोग टूट जाते हैं एक घर बनाने में, तुम तरस नहीं खाते बस्तियां जलाने में। आधुनिक भारत के वर्तमान धृतराष्ट्र श्री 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 नरेंद्र मोदी जी, अब तो बंद आंखें खोलो। भारतीय जनता पार्टी में पूरे सभी लोग कलाकार हैं, क्योंकि MANIPUR का एक भी फोटो नहीं है, वो गए नहीं है ना बॉस। कश्मीर हमेशा बिरयानी खाने के लिए पहुंच जाते हैं। अजीत डोभाल, इस व्यक्ति के विजिट से पूरी सरकारी तंत्र का दिमाग खराब हो गया था। सरकार चाह रही थी कि सिर्फ हम एक ही समुदाय के जो है कैंप टच करके वापस आ जाए, ताकि और भी माहौल खराब हो जाए। ना जाऊंगा, मोदी जी नहीं जाएंगे, ना जाने दूंगा, राहुल जी को नहीं जाने देंगे। मैती हो या कुकी समाज हो, सबके जबान में एक ही शब्द था कि we want peace. France में दो व्यक्ति, एक गोली से और एक बिल्डिंग से गिरकर, उसके लिए आपने लगातार कार्यक्रम चला दिया, लेकिन आप MANIPUR के बारे में कुछ नहीं दिखा रहे। सुनो धृतराष्ट्र, अब तो बंद आंखें खोलो, मोह और लालच को त्यागो, अन्याय और द्वेष को छोड़ो, उड़नता और पाप को दंडित करो और न्याय और सद्भाव के राह पर बढ़ो। आधुनिक भारत के वर्तमान धृतराष्ट्र श्री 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 नरेंद्र मोदी जी पूरे दुनिया घूम लेते हैं, कभी मध्य प्रदेश में चुनावी रैली को संबोधित करते हैं, लेकिन उनको, उनके लिए कोई भी टाइम नहीं है MANIPUR के लिए। और पिछले बार अश्विनी वैष्णव जी का एक्टिंग आपने देखा था, आपको याद होगा, बालासोर वाले में। भारतीय जनता पार्टी में पूरे सभी लोग कलाकार हैं, सच में, ऑल वंडरफुल एक्टर्स। आप देख लीजिए बीरेन्द्र सिंह को तीन बार उन्होंने राज्यपाल महोदया से टाइम लिया था, तीन बार, दस बजे, फिर बारह बजे, फिर तीन बजे इस्तीफा देने के लिए। और इस्तीफा देने से पहले ही सेट कर दिया था अपने लोगों की जो है उन्हीं के कॉन्स्टिट्यूंसी को लोग को गाड़ी में भर भर करके वहां पहुंचा दिए और बोले कि लोग का जो है ना प्यार है हमको, जो इस्तीफा देने, I mean पहुंचने के रोक रहा है इस्तीफा देने से। देख लीजिए, अपने कॉन्स्टिट्यूंसी के अपने लोग को गाड़ी में अपने से भर करके गवर्नर हाउस पहुंचा देते अपने लोग को, और फिर बोलते कि जनता का प्यार है। है ना कमाल की बात बीरेन्द्र सिंह जी का।
और उसके बाद बीरेन्द्र सिंह जी कहते हैं कि बाहरी ताकतों का जो है हस्तक्षेप है MANIPUR में। Outside forces have interfered in Manipur. अगर बाहरी ताकत MANIPUR में हस्तक्षेप कर रहे हैं तो हमारे national security adviser Ajit Doval ji क्यों नहीं जा रहे हैं? अजीत डोभाल जी तो कश्मीर इतने बार चले गए हैं, मैं तो उनके लिए, मैं, क्योंकि मैं खोज रहा था अजीत डोभाल जी तो कुछ एक बार में MANIPUR नहीं गए, लेकिन ये कश्मीर में बिरयानी खाते हुए फोटो मिल गए, क्योंकि MANIPUR का एक भी फोटो नहीं है, वो गए नहीं है ना बॉस। कश्मीर हमेशा बिरयानी खाने के लिए पहुंच जाते हैं। Ajit Doval national security adviser Manipur क्यों नहीं पहुंच रहे हो? आप ही का सीएम बोल रहे हो कि बाहरी ताकत उसमें शामिल है, तो एनएसए क्या कर रहा है? NSA totally gap. Amit Shah ji का तो आप मैंने बता दिया, वो तो तीन दिन अपना खाना पूरी करके निकल गए। MANIPUR के जितने भी हत्याएं हुई हैं, विस्थापित हुए हैं, बट सबसे विचित्र चीज मैं आपको जब बताना चाहूंगा, एक आदमी का विजिट से, इस व्यक्ति के विजिट से पूरी सरकारी तंत्र का दिमाग खराब हो गया था। जब राहुल जी इम्फाल पहुंचे, और मैं आप उसको उसके बारे में दो सेकंड बताना चाहूंगा। हमने तय, राहुल जी ने तय किया था कि हम रोड से जाएंगे, और उसका कारण भी मैं बताना चाहूंगा। सरकार चाह रही थी कि सिर्फ हम एक ही समुदाय के जो है कैंप टच करके वापस आ जाए, ताकि और भी माहौल खराब हो जाए। यह उनका षड्यंत्र था। आप देख लीजिएगा कि सत्ता में बैठे हुए लोग चाह रहे थे कि हम चुराचांदपुर पहुंचे जहां पर कुकी समुदाय के लोग हैं, लेकिन मोइरांग नहीं पहुंचे जहां पर मैती समाज के लोग हैं। पूरे गंभीरता के साथ मैं आपको बताना चाहूंगा। और जब हम मोइरांग के बिष्णुपुर में गाड़ी के कारकेड में आगे बढ़ रहे थे तो वहां पर जो है हम लोग को रोका गया वहां के डीएम और डीसी और एसपी से। और मैं देख रहा था कि भारतीय जनता पार्टी के सबसे प्रमुख दुष्प्रचार के सरगना संबित पात्रा, क्योंकि उनको झूठ बोलने की इतनी आदत हो गई है। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी जी को रोका गया। अरे भाई साहब, जिसको रोकता है वो तो वो थोड़ी उनका पीठ दिखाता है, वो तो पुलिस को, जो पुलिस बैरिकेड को तोड़ रहे थे लोग। और आप लोग में से सब लोग यहाँ पर उपस्थित, कुछ लोग उपस्थित थे। अब झूठ बोलने का भी सीमा है। पब्लिक जो है बैरिकेड को तोड़ने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। Please let Rahul ji go. और वहाँ पर एक नारा चल रहा था, ना जाऊँगा ना जाने दूँगा। सीरियसली, ना जाऊँगा, मोदी जी नहीं जाएँगे, ना जाने दूँगा, राहुल जी को नहीं जाने देंगे। अब बताइए यार, लेडीज बैरिकेड तोड़ रहे थे, राहुल जी वहाँ से हटे नहीं। टीयर गैसेस चले, यहाँ पर काफी लोग को जो है, हमारे पुलिस से इतने दिन की नौकरी हुई, इतने ब-, you know आँसू गैस हमने छोड़ा था, लेकिन कभी भी जो है टीयर गैस हमारे आँख में नहीं लगा। पहली बार जो है ये अनुभव MANIPUR में हमें मिला। हाँ सीरियसली, because जब आप फेंकते हो तो उस तरफ पीछे नहीं आता है ना, इस बार हमारे तरफ ही आ रहा था। लेकिन Rahul Gandhi ji did not move. He said no, I will go and meet the people of Manipur, irrespective of the communities. और हजारों की संख्या में महिला लोग जो है बोल रहे थे कि let Mister Gandhi go, let Mister Gandhi go, why is the government blocking your visit, what is the hidden agenda, people of Manipur. And the Bharatiya Jhoota party has the has no sense of shame. तनिक से भी लोक लाज नहीं कि प्रेस में उनके कार्यालय में बैठ करके झूठ बोलते हैं। आपके ही साथीगण वहाँ पर उपस्थित थे। राहुल गांधी जिंदाबाद, Congress पार्टी जिंदाबाद, लेट राहुल गांधी गो। जब फाइनली जब हम आगे नहीं बढ़ पाए, तो जब डिसीजन हुआ कि हम पीछे वापस जा रहे हैं, तो बिशुनपुर से इम्फाल तक महिला लोग खड़े थे रोड में ताली बजाते हुए, राहुल गांधी जिंदाबाद, Congress जिंदाबाद। मैं ये सब इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जो है congenital liars of the Bharatiya Janata Party, Hindi में जन्मजात झूठे, they will continue to tell lies. So the important part, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, एंड मैती हो या कुकी समाज हो, सबके जबान में एक ही शब्द था कि we want peace, we want peace, we want peace.
हम लोग लौटे, फिर तुरंत हेलीकॉप्टर का व्यवस्था की गई। हम लोग चुराचांदपुर में जो है जितने भी कुकी समाज के रिलीफ कैंप में गए थे। वर्तमान में वहां पर Manipur में 350 से ऊपर रिलीफ कैंप्स चल रहे हैं। राहुल जी ने उस पर भी जो है गवर्नर महोदया को जो है काफ़ी उन्होंने उन पर उस विषय पर भी उनको जो है फीडबैक दिया कि व्यवस्था, दवाइयों की कमी है, सेरेलैक की कमी है बच्चे के लिए, बहुत सारे बच्चे वहीं पैदा हुए हैं, डॉक्टर्स की कमी है, इलाज की कमी है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही उचित नहीं है। चुराचांदपुर में जितने लोग से मिलने के बाद रिलीफ कैंप्स, उसके बाद वापस इम्फाल राहुल जी आए और उनके टीम में वेणुगोपाल जी थे और बाकी जो Congress के बड़े नेतागण, इबोबी सिंह साहब, मेघा चंद्र जी पीसीसी, गैकाम जी जो हमारे सीडब्ल्यूसी के स्टीयरिंग कमेटी के मेंबर हैं, विक्टर कैशिंग और अन्य लोग थे। उसके बाद इम्फाल के एक कैंप में हम पहुंचे और मैं आपको यही कहना चाहूंगा, कुछ लोग साथीगण यहाँ पर उपस्थित हैं, आप please start showing the stories of the relief camps of Manipur. It is heart breaking. हमारे कुछ ढोंगी राष्ट्रवादी एंकर तो फ्रांस के बारे में इतने जो है टीवी शो चला रहे थे, मैं तो डर गया था कि फ्रांस में क्या हुआ, एक आदमी मरा, दो आदमी मरा, एक तो गिर गया था बिल्डिंग से, दूसरा। Manipur में भाई साहब 160 लोग मरे हैं, लेकिन कार्यक्रम जितना फ्रांस का चला वो तो Manipur में कभी Manipur के बारे में चला ही नहीं। गलत बोल रहे क्या? जितना कार्यक्रम Manipur फ्रांस के बारे में दिखाया गया हमारे ढोंगी राष्ट्रवादी एंकर द्वारा, और हम यहां पर उपस्थित पत्रकार को मैं सलाम करता हूं क्योंकि you have been very brave, I know this, so I have no complaints, but I definitely have complain at from six o'clock, seven o'clock, eight o'clock, nine o'clock. France में दो व्यक्ति, एक गोली से और एक बिल्डिंग से गिरकर, उसके लिए आपने लगातार कार्यक्रम चला दिया, लेकिन आप Manipur के बारे में कुछ नहीं दिखा रहे। आप मतलब मालिक। उस मीटिंग के बाद, उस मीटिंग के बाद दूसरे दिन हम लोग पहुंचे Moirang. Moirang is one of the most historical important places because historically it is the first place in the, in the soil of India where Netaji Subhash Chandra Bose unfurled the Tiranga. उसी नेशनल मॉन्यूमेंट के बगल में एक रिलीफ कैंप है, वहां पर भी राहुल गांधी जिंदाबाद का board, thank you for coming Rahul Gandhi, thank you Congress party के नारा लग रहे थे। और हेलीपैड से लेकर के पूरे शहर में no Congress flag, only placards thanking the Congress party and saying we want peace. किसी के बारे में शिकायत नहीं।
उसके बाद हम लोग गए, वापस आए सिविल सोसाइटी के साथ, नागा काउंसिल के साथ हमारी मीटिंग हुई, सिविल सोसाइटीज के साथ हमारी मीटिंग हुई, सब फीडबैक लेने के बाद गवर्नर साहब के वहां पहुंचे। बीरेन्द्र सिंह साहब एडजस्ट कर रहे थे कि एक्टिंग का टाइम कब करना है, क्योंकि वो राहुल जी के जाने के बाद ही करना चाह रहे थे, इसलिए मुझे लगता है कि टाइम शिफ्ट करते रहे। हाँ, because he needed to also practice and send his people. So 1:30 we met the governor. हम गवर्नर मैडम को धन्यवाद देना चाहेंगे, अनुसुईया जी को। उन्होंने पूरी तरह से राहुल जी और वेणु जी के बात उन्होंने सुना। राहुल जी ने चार पांच प्रमुख बातें उनके सामने रखे, रखे। पहली बात यह है कि कैंप्स की स्थिति अच्छी नहीं है, एसेंशियल मेडिसिन अवेलेबल नहीं है, जो डायबिटिक हाइपरटेंशन उनको कोई दवाई नहीं मिल रही है। बच्चे के लिए जो खास तौर से छोटे शिशु के लिए जो है सेरेलैक वगैरह का व्यवस्था नहीं है। ये एक बहुत बड़ी समस्या है। Second is violence has to be stopped, उनका दूसरा पॉइंट था। तीसरा पॉइंट था कि the leadership of the present government in Manipur has failed and is responsible. The leadership has failed. उसके बाद उन्होंने कहा इससे ज्यादा मैं POLTICS करना नहीं चाहता हूं क्योंकि हमारा मिशन पीस है। फिर उसके बाद वो दिल्ली लौट गए। हमारा इतना ही कहना है कि आप फोटोज देख लीजिए, इस संबित पात्रा को या तो अंडरस्टैंडिंग का प्रॉब्लम है इंग्लिश का तो बता दीजिए ये क्या है, गो बैक है कि welcome है। I am happy Sambit Patra didn't practice medicine anymore. No seriously, because कभी स्पोक्स पर्सन का डैमेज तो लिमिटेड है। इमेजिन प्रैक्टिस करता तो कितना डैमेज होता, क्योंकि अंग्रेजी पढ़ने में नहीं आता है। ये तो welcome है ना भाई साहब, गो बैक नहीं है ना यार, ये तो welcome है सीरियसली। बट बीजेपी उनकी गलती नहीं है, बीजेपी के लोगों का दिमाग की वजह से कम है, because fast और फ्यूरियस एट का जो वीडियोस चल रहे थे ना, उसको बोल दिया कि जो है वो फ्रांस का राइट है। तो BJP like it's not Sambit Patra's fault, BJP by nature is low IQ. उनका जो कोई कोई गोस्वामी जी था, एक सेकंड है, उसका नाम मैंने लिखा था, हाँ, गोपाल गोस्वामी जी और सत्या सनातन, ये दोनों ने ट्वीट किया था। बाकी लोग बहुत सारे लोग हैं बीजेपी के, मंत्री भी मंत्री मिल जाएंगे। जो फास्ट और फ्यूरियस आठ का जो गाड़ियां गिरती हुई थी ना, वो गिरते हुए बिल्डिंग का एक वो फिल्म चल रहा है ना, याद है, उसको बोल दिया कि फ्रांस में जो गाड़ियां गिर रही है आसमान से। So not Sambit's fault, is is by nature it is he is challenged, he can't help it. तो ये है स्थिति। तो I just want to tell you that Mr. Gandhi is the only national leader who went to Manipur.
and who bravely visited every possible community and people who are suffering. He raised the issues with the right people, the governor. And I think the effect of Mr. Gandhi's visit, you can already see the schools and all, slowly things are hopefully returning to some amount of normalcy. But please remember, एक चीज याद रखिएगा. Rahul ji told this during the meeting also that he has never seen something so uh, disturbing in his life. Communities के बीच में जो दरारें हैं, उसकी भरपाई करना बहुत ही मुश्किल है. It will take time. It is terrible. The distrust is horrible. लोग टूट जाते हैं एक घर बनाने में. लोग टूट जाते हैं एक घर बनाने में. तुम तरस नहीं खाते बस्तियां जलाने में. तुम तरस नहीं खाते बस्तियां जलाने में।